अगर आप डीमैट और trading account के लिए कोई बैंक की तलाश कर रहे हैं तो ये video आपके लिए है, क्योंकि इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेडिंग और demat account बनाने के लिए आपको कौन सा बैंक बेस्ट रहेगा। और इसके अंदर मैं पांच अलग-अलग banks का कंपैरिजन करूंगा, जहां पर HDFC bank, ICICI, Kotak, SBI और एक्सिस, इन पांच बड़े banks के demat अकाउंट्स का एक ब्रीफ कंपैरिजन करेंगे। बहुत डिटेल कंपैरिजन नहीं रहने वाला है, क्योंकि उस कंपैरिजन से भी इंपॉर्टेंट एक मैसेज है जो मैं आपको इस video के अंदर देने वाला हूँ। video में लगातार बने रहिएगा। मेरा नाम है विकास मीना, आप देख रहे हैं Demat Dive. तो गाइस, सबसे पहले मैं आपको एक मेरे दोस्त का छोटा सा किस्सा सुनाना चाहता हूँ। कल मेरा दोस्त जो है वो मार्केट में फ़ोन लेने गया था, मोबाइल लेने के लिए गया था। तो जिस मोबाइल पर वो मोबाइल सेलेक्ट कर रहा था, कंपेयर कर करके देख रहा था, वहीं पर एक वाकया हुआ जो उसने मुझे बताया। तो वहां पर क्या हुआ, जब वो मोबाइल कंपेयर कर रहा था तो एक लड़की भागी भागी आई और काउंटर पर आकर के बोलने लगी कि मुझे घड़ी की ज़रूरत है। अब जब उसने घड़ी के बारे में बोला तो वो एक बड़ा इलेक्ट्रॉनिक स्टोर था, तो जो काउंटर पर सेल्समैन था उसने उसे घड़ियाँ दिखाना स्टार्ट कर दी। तो जब उस सेल्समैन ने उस लड़की को घड़ी दिखाई तो वो लड़की पूछने लगी कि क्या इस घड़ी में कॉलिंग की फैसिलिटी है, क्या इस घड़ी में मैं गेम प्ले कर सकती हूँ, क्या इस घड़ी में मैं वीडियोस वॉच कर सकती हूँ। तो जो काउंटर पर सेल्समैन था वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया। उसने पूछा कि मैम ये सारी फैसिलिटीज तो मोबाइल में होती है, घड़ी का अलग पर्पज है और मोबाइल का अलग पर्पज है। तो वो बोली कि नहीं, मुझे तो टाइम देखना है और टाइम मैं मोबाइल में भी देख सकती हूँ, तो बेटर होगा कि आप मुझे मोबाइल ही दिखा दीजिए, क्योंकि मोबाइल में मैं टाइम भी देख सकती हूँ और ये सारे पर्पज भी मेरे पूरे हो जाएंगे, कॉलिंग का भी, वीडियोज वॉच करने का, गेम प्ले करने का। तो उसने उसे मोबाइल दिखाना स्टार्ट कर दिया। अब जब उसने मोबाइल दिखाना स्टार्ट किया तो वो एक और चीज बोली जिस, जिससे वो और ज्यादा कंफ्यूज हो गया। वो चीज ये थी कि लड़की ने एक कंडीशन रख दी कि अब आप जो भी मोबाइल मुझे वो दिखाएंगे वो आठ हजार से सस्ता होना चाहिए। अब यहाँ पर सेल्समैन ने उससे कहा कि मैडम अगर आप आठ हजार से सस्ता मोबाइल देख रही है तो उस केस में आपको ना तो processor अच्छा मिलेगा, ना आपको ज्यादा रैम मिलेगी, और जो मोबाइल आप लेंगे उसकी स्पीड भी कम रहेगी, तो आप उसमें गेम्स खेलने का भी एक्सपीरियंस आपका उतना अच्छा नहीं रहेगा, आप ज्यादा वीडियोस डाउनलोड करके स्टोर भी नहीं कर पाओगी। लेकिन उसने कहा कि मुझे तो मोबाइल ही चाहिए क्योंकि मुझे तो सिर्फ टाइम देखना है। अब ये किस्सा आपको थोड़ा सा अजीब लग सकता है, आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको क्यों सुना रहा हूं, लेकिन आपकी जो प्रॉब्लम है, आपकी जो क्वेरी है best demat and trading account in bank, उससे ये बहुत ज्यादा रिलेट करता है। अब इसको समझते हैं कैसे। देखिए, जैसे उस लड़के को घड़ी की जरूरत थी, उसी तरीके से हमें डीमैट और trading account की जरूरत है, लेकिन हम ढूंढते हैं बैंक। बैंक जैसे कि वो लड़की मोबाइल देख रही थी, मोबाइल सेलेक्ट कर रही थी, मोबाइल में से चूज कर रही थी। अब यहाँ पर बैंक हमें चाहिए इसलिए होता है कि हम अपने पैसे को सेव करके रख सकें, लोन लेना चाहें लोन ले सकें, एफडीज करना चाहें, तो ये बैंक का पर्पस होता है। जिस तरीके से घड़ी का पर्पस होता है टाइम देखने का। बट प्रॉब्लम ये है कि जैसे लड़की ने मोबाइल खरीद लिया टाइम देखने के लिए, उसी तरीके से हम क्या करते हैं, हम डीमैट अपने demat account की कमी को पूरा करने के लिए, demat account की जरूरत को पूरा करने के लिए बैंक के पास जाते हैं। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये आती है कि जब उस लड़की ने मोबाइल खरीदा अपनी घड़ी की जरूरत को पूरा करने के लिए, तो उसकी घड़ी की तो जरूरत पूरी हो गई, लेकिन उसके मोबाइल की जरूरत पूरी नहीं हुई, क्योंकि जो मोबाइल उसने सस्ते दाम पर खरीदा है उसमें ना तो उसे रैम मिली है, ना processor मिला है, ना उसमें कोई दूसरे अच्छे फीचर्स हैं, तो कुछ दिनों बाद वो उस मोबाइल से परेशान हो जाएगी और उसे दूसरा मोबाइल भी लेना पड़ेगा, जिसकी वजह से अगेन उसकी कॉस्ट और बढ़ जाएगी। तो अब उसे करना क्या चाहिए था ये आप भी समझ गए होंगे कि उसे टाइम देखने के लिए घड़ी लेनी चाहिए थी और मोबाइल में गेम खेलने और वीडियो देखने के लिए या कॉलिंग वगैरह करने के लिए उसे जो है वहां पर एक मोबाइल अलग से लेना चाहिए था। इसी तरीके से मैं आपको यहाँ पर ये एडवाइस कर रहा हूँ कि अगर आप ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको demat account की तरफ जाना चाहिए, demat अकाउंट्स के कंपैरिजंस देखने चाहिए, demat अकाउंट्स में से कोई एक अकाउंट सेलेक्ट करना चाहिए। वहीं अगर आप सेविंग्स करना चाहते हैं, पैसे को एफडी करना चाहते हैं, लोन लेना चाहते हैं, दूसरी बैंकिंग फैसिलिटीज का फायदा लेना चाहते हैं, तो आपको एक बैंक की तलाश करनी चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम यह है हमारे साथ कि हम चाहते हैं एक ही जगह हमारे दोनों काम हो जाए। तो मैं आपको ये भी बताऊंगा video के अंदर, आप बने रहिए। मैं आपको पांच बड़े बड़े जिन banks के नाम लिए उनका कंपेरिजन करके बताऊंगा तो उन banks में से कौन सा बैंकिंग demat account सबसे सही है आज की डेट में। लेकिन उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको जो मैं बताना चाहता हूं वो ये कि यहां पर मैं आपसे कह क्यों रहा हूं अलग अलग करने के लिए, demat account और सेविंग्स अकाउंट को अलग अलग रखने के लिए आ, मैं आपको बोल क्यों रहा हूं, तो इसके पीछे तीन रीजंस है। वो तीन रीजंस आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरी ये बात नहीं समझो तो मैं आपको फाइनेंस की लैंग्वेज में एक एग्जांपल देके बता देता हूं। जिस तरीके से हम इंश्योरेंस और इन्वेस्टमेंट्स को आज की डेट में अलग रखने लग गए हैं। पहले हम एल करते थे ताकि हमारा पैसा भी इन्वेस्ट हो सके और हमारा रिस्क भी कवर हो जाए, वो छोड़ करके आज की डेट में हम टर्म इंश्योरेंस की तरफ जा रहे हैं। हमारा इंडिया इतना एजुकेटेड हो गया है तो हम टर्म इंश्योरेंस लेते हैं अपने इंश्योरेंस के रिस्क को कवर करने के लिए, और इन्वेस्टमेंट करने के लिए हम म्यूचुअल फंड्स में एस करते हैं, स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं। उसी तरीके से बैंकिंग सर्विसेज का फायदा उठाने के लिए हमें बैंक की तरफ जाना चाहिए और demat और ट्रेडिंग करने के लिए हमें demat अकाउंट्स की तरफ जाना चाहिए जो स्पेशलाइज्ड demat account है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि आपको ये दोनों चीजें अलग अलग रखनी चाहिए, तो इसके पीछे रीजन है। तो इसके पीछे जो तीन रीजन है उनके बारे में मैं आपको एक एक करके बताता हूं। तो पहला रीजन ये है कि अगर आप banks में demat account open करने जाएंगे तो आपको चार्जेस बहुत ज्यादा पे करने पड़ेंगे। किसी भी बैंक में आप चले जाएं, ये banks के जो चार्जेस है इस डिलीवरी में तो आपको परसेंट बेस में पे करना पड़ता है। उसके अलावा अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो आपको पर लॉट कर पर लॉट के बेसिस पर चार्जेस देने पड़ते हैं। जबकि जो डिस्काउंट ब्रोकर्स है, जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, जो मैं demat अकाउंट और trading account स्पेशलिस्ट आपके लिए इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि वहां पर आपको पर लॉट के नहीं पर ऑर्डर के चार्जेस पे करने पड़ते हैं demat अकाउंट्स में। लेकिन अगर आप banks में जाते हैं तो कई banks ऐसे हैं जो आपके आपसे पर लॉट पे चार्जेस लेते हैं ऑप्शन और इंट्राडे में, जो कि बहुत ज्यादा होता है। तो पहला रीजन दोनों चीजों को सेपरेट रखने का वो ये है कि आपको चार्जेस बहुत ज्यादा पे करने पड़ते हैं। दूसरा रीजन जो यहाँ पर आता है वो आता है टेक्नोलॉजी का। टेक्नोलॉजी जो डिस्काउंट ब्रोकर्स है उनकी बहुत बहुत ज्यादा एडवांस है जो पुराने बैंकिंग फुल सर्विस ब्रोकर्स है उनके कंपैरिजन में। इसके अलावा बात करें फीचर्स की, तो जो एडवांस फीचर्स आपको डिस्काउंट ब्रोकर्स प्रोवाइड कर रहे हैं आज की डेट में, उतने एडवांस फीचर्स आपको banks के जो demat और trading account है उसके अंदर नहीं मिल पाते। एग्जाम्पल के लिए अगर आपको बताऊं तो जीरोधा आपको स्टॉक्स को गिफ्ट करने का एक स्पेशल और यूनिक फीचर देता है जो किसी भी फुल सर्विस बैंक के demat account में आपको नहीं मिलता है। इसके अलावा अगर आप पेटीएम मनी में अपना अकाउंट बनाते हैं तो वहां पर आपको एक पॉपअप नोटिफिकेशन का एक बहुत ही स्पेशल और यूनिक फीचर मिलता है। इसी तरीके से आप स्टॉक्स की जो ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज है वो बहुत ही बेहतरीन है, वो लाजवाब है। इसी तरीके से एंजल वन में अगर आप जाएंगे तो एंजल वन में आपको इक्विटी डिलीवरी फ्री मिलती है। इस तरीके से जो डिस्काउंट ब्रोकर्स हैं उनके अंदर बहुत से ऐसे यूनिक और एडवांस फीचर्स हैं जो आपको banks के अंदर नहीं मिलेंगे अगर आप banks में demat account बनाने के लिए जाते हैं। हालांकि banks के भी अपने फायदे हैं, banks में आपको टिप्स मिल जाती हैं, इसके अलावा आपको और दूसरे कई सपोर्ट मिल जाएंगे, बहुत सारे उनके पास भी अलग अलग फीचर्स होते हैं। लेकिन अगर आपकी रिक्वायरमेंट demat और इन्वेस्टिंग की है, ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो मैं आपको सलाह यही दूंगा इन रीजंस के बेसिस पर कि आपको जो है demat account को और बैंक के सेविंग्स अकाउंट को सेपरेट रखना चाहिए। तो अब बात करते हैं उन banks के कंपैरिजन की। तो गाइस देखिए, HDFC ने अभी अभी रिसेंटली डिस्काउंट ब्रोकिंग में कदम रखने के लिए HDFC स्काई के नाम से एक एप्लीकेशन उन्होंने लॉन्च किया है। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना रखे हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मैं डाल दूंगा, आप जाकर के उन्हें देख सकते हैं। इसके अलावा जो HDFC स्काई का जो ऐप है इसमें चार्जेस जो है वो ट्वेंटी रुपी है, जीरो पॉइंट वन परसेंट जो भी लोअर होगा वो है। डिलीवरी आपको फ्री में मिलती है, सभी जगह आपको यही सेम चार्जेस पे करने पड़ते हैं। ICICI में जाएंगे तो ICICI में छह अलग अलग तरीके के आपको प्लान्स मिल जाते हैं। जिनका न्यू ब्रोकरेज प्लान है वो सबसे सस्ता प्लान है, उसके ऊपर भी मैंने डेडिकेटेड video बना रखा है, आपको चैनल पर मिल जाएगा। इसके अलावा KOTAK में अगर आप जाते हैं तो Kotak trade free youth plan सबसे बढ़िया प्लान आज की डेट में मैं ऐसे ही कहूंगा, क्योंकि काफी सस्ता है, काफी सस्ता प्लान है। यहाँ पर आपको सारे ही ब्रोकरेज जो है वो जीरो मिल जाते हैं, लेकिन इस प्लान का नुकसान यह है कि आप सिर्फ दो ही साल तक इस प्लान को एंजॉय कर सकते हैं। पहले इन्होंने ये रख रखा था कि तीस साल की उम्र तक आप इस प्लान को एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन अब इन्होंने घटा करके कंडीशन ये लगा दी है कि दो ही साल तक आप इस प्लान को एंजॉय कर सकते हैं। चाहे अगर आपकी एज अट्ठाईस साल की है तो भी आपको ट्रेड फ्री यूथ प्लान से हटा करके आपको ट्रेड फ्री प्लान के अंदर डाल दिया जाएगा। ट्रेड फ्री प्लान में आप डिलीवरी जो है वो आपको बहुत महंगी पड़ती है, जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट के रेट से पड़ती है। हालांकि इंट्राडे और ऑप्शन के चार्जेस जो है वो वहां पर भी बिल्कुल फ्री हैं, बिल्कुल जीरो है। इसके अलावा SBI की बात करें तो SBI में ना तो मुझे कोई जीरो ब्रोकरेज प्लान मिला है, ना इनके चार्जेस कम है, ना यहाँ पर कोई टेक्नोलॉजी बहुत ही एडवांस है। तो SBI का जो demat, demat account है वो काफी ओल्ड टाइप में है, ओल्ड स्कूल टाइप का है। और बात करें अगर एक्सिस के demat account की तो ऑनेस्टली गाइस मैं यही कहना चाहूंगा कि एक्सिस demat account के ऊपर मैंने भी बहुत ज्यादा रिसर्च नहीं करी है, लेकिन ये चीज मैं डेफिनेटली कह सकता हूं कि अगर डिस्काउंट ब्रोकर से आप उसे कंपेयर करने जाएंगे तो आपको उतने एडवांस फीचर्स वहां पर भी किसी भी किसी भी बैंक के demat account में नहीं मिलेंगे। तो मैं आपको फाइनली यही एडवाइस कर रहा हूं कि अगर आप एक demat और trading account ढूंढ रहे हैं तो आप कोई डिस्काउंट ब्रोकर के पास जाना चाहिए। अगर आपको स्टॉक टिप्स की जरूरत है आप फुल सर्विस ब्रोकर या बैंक के पास जा सकते हैं। बैंक में जो मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं KOTAK का ट्रेड फ्री यूथ प्लान आप जा सकते हैं, या आप HDFC स्काई के साथ भी जा सकते हैं। ये कोई स्पॉन्सर्ड video नहीं है, आपको KOTAK का या HDFC का किसी का कोई लिंक नहीं मिलेगा। लिंक आपको मिलेंगे मेरे फेवरेट demat अकाउंट्स के, आप वहां जाकर के जो कि डिस्काउंट ब्रोकर से सारे ही वहां जाकर के आप demat account बना सकते हैं। मेरे भी demat अकाउंट्स डिस्काउंट ब्रोकर्स में ही बने हुए हैं। इसके अलावा अगर आप मेरी इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी के बारे में जानना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल पर मेरे साथ जुड़ सकते हैं, जहां पर मैं अपनी खुद की इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी के बारे में आपको लगातार वहां पर अपडेट देता रहता हूं। इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, Demat Dive के नाम से इंस्टाग्राम पर भी है। आज के video में गाइस इतना ही। video अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने उन दोस्तों के साथ में जो कंफ्यूज है कि कौन सा बैंक उनके लिए ट्रेडिंग और demat account के लिए बेस्ट रहने वाला है। आज की video में इतना ही गाइस, मिलते हैं फिर किसी नई video में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।